हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Delight in Disorder written by Robert Herrick. Robert Herrick एक 17th century English lyric poet थे जो बेस्ट नोन है अपने एक पोइट्री कलेक्शन के लिए जिसका नाम है hesperides. ये जो पोएम है Delight in disorder, ये इसी कलेक्शन में पब्लिश हुई थी 1648 में। ओके, तो अब देखते हैं इस पोएम का टाइटल। डिलाइट का मतलब होता है आनंद और डिसऑर्डर का मतलब होता है मेसीनेस, अस्त व्यस्त होना। तो अस्त व्यस्तता में आनंद, ऐसा इस टाइटल का मीनिंग है। तो ये अस्त व्यस्तता किसी रूम की नहीं है, ये अस्त व्यस्तता है कपड़ों की। एक लेडी के कपड़े जब अस्त व्यस्त होते हैं तो उसमें आनंद की बात पोइट कह रहे हैं। तो let's begin. A sweet disorder in the dress, a sweet disorder in the dress. अब पोइट कह रहे हैं कि एक लेडी के ड्रेस में जो अस्त व्यस्तता है वो कैसी है, स्वीट है, उससे आनंद आता है। Kindles in clothes wantonness, wantonness का मतलब होता है स्वच्छंदता, किंडल्स का मतलब होता है कि जागना या जागरूक करना। तो जब किसी लेडी के कपड़े जो अस्त व्यस्त होते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है कि कपड़ों में एक स्वच्छंदता आ जाती है। ऐसा लगता है कि मानो वो कपड़े जो है वो नॉटी हो गए हो, एक तरीके का उसमें प्लेफुलनेस आ गया हो। A lawn about the shoulders thrown, lawn मतलब एक कॉटन फैब्रिक, एक कॉटन फैब्रिक जो कि एक लेडी ने अपने शोल्डर्स पर ओढ़ रखा है, वो अगर शोल्डर से नीचे हो जाए इनटू फाइन डिस्ट्रैक्शन, तो वो एक तरीके का फाइन डिस्ट्रैक्शन होता है, मतलब एक बेहतरीन तरीका जिसकी वजह से किसी भी इंसान का ध्यान जो है वो भटक जाए, डिस्ट्रैक्ट हो जाए। And erring lace which here and there, erring lace मतलब लेस जो कि गलती से बांधी नहीं गई हो, ये छोड़ दी गई हो। विच हियर एंड देयर, जो इधर उधर उड़ रही हो। एंथ्राल्स मतलब मोहित करना। द क्रिम्सन स्टमकर, स्टम क्रिम्सन का मतलब होता है गहरे लाल रंग का, और स्टमकर मतलब एक तरीके का गारमेंट जो कि पेट के ऊपर पहना जाता है। तो ये लेस जो इधर उधर गलती से छूट के उड़ रही हो वो ज़्यादा मोहित करती है गहरे लाल रंग के स्टमकर को। A cuff neglectful and thereby ribbons to flow confusedly. A cuff मतलब हाथ के पास में जो कफ होता है उसके बटन नहीं लगा है, उसे ठीक से प्लेटेड नहीं रखा गया है, वो निग्लेक्टफुल है, उस पर ध्यान नहीं दिया गया है। And thereby ribbons to flow confusedly, इसलिए उसके रिबन्स जो है वो कंफ्यूजली, जैसे कि मानो अब यहाँ पे उनको पर्सनिफाइज्ड किया गया, कंफ्यूजली फ्लो, वो इधर उधर उड़ रहे हैं। A winning wave deserving note in the tempestuous petticoat. A winning wave, tempestuous का मतलब होता है वेरी स्टॉर्मी। अब पेटीकोट के यहाँ पे टेम्पचुअस कहा गया है, स्टॉर्मी कहा गया है, क्योंकि वो भी ठीक से प्लेटेड नहीं है, ठीक से पहना गया नहीं है, और इसी की वजह से उसमें क्या है, विनिंग वेव है, मतलब किसी को भी जीत ले जो भी इसकी तरफ देखे, डिजर्विंग नोट, और जो भी आने जाने वाले हैं वो उसको मार्क करते हैं, उस पेटीकोट को, उस गारमेंट को। A careless shoe string in whose tie I see a wild civility, और जो शू के लेस है वो भी ठीक से बांधे गए नहीं है।
In whose tie I see a wild civility, और उन्हें ठीक से नहीं बांधे जाने की वजह से उनमें क्या दिखता है, एक जंगली शिष्टाचार। वाइल्ड का मतलब होता है जंगली, सिविलिटी का मतलब होता है शिष्टाचार। तो उसमें भी पोएट को एक अजीब ही शिष्टाचार दिखता है जो कि जंगली है क्योंकि वो ठीक से बांधे गए नहीं है। Do more bewitch me, bewitch का मतलब अगेन मोहित करना। Do more bewitch me than when art is too precise in every part. अब पोइट यहाँ पे ये कह रहे हैं कि ऐसी अव्यस्तता जो कि कपड़ों में दिखाई दे रही पोइट को एक लेडी के, वो उन्हें ज़्यादा मोहित करती है than when art is too precise, इससे ज़्यादा कि जब आर्ट जो है, आर्ट मतलब फैशन का आर्ट यहाँ पे कहा जा रहा है कि जब कोई लेडी ठीक से कपड़े पहनती है, मतलब नीट और फॉर्म कपड़े पहनती है, तो उस आर्ट से, उस फैशन से पोइट को क्या अच्छा लगता है, ऐसा डिसऑर्डर अच्छा लगता है। Is too precise in every part, ऐसे कपड़े जो बहुत ही प्रिसाइजली नापे तुले गए तरीके से बांधे गए हो, प्लेटेड किए गए हो, आयन किए गए हो, ऐसे कपड़े पहने हुए लेडी से पोइट को ऐसे, अ, कपड़े ज़्यादा मोहित करते हैं जिसमें एक तरीके का डिसऑर्डर है। तो ये था इस पोएम का analysis. अगर आपको analysis अच्छा लगा हो तो don't forget to subscribe to the channel and hit the like button.